हेलो दोस्तों, आज मैं बताऊंगा कि कैसे आप अपने इस डिवाइस का, ये जो एस एल डी डिवाइस रहता है आपके maruti suzuki गाड़ियों में जो रहता है, अगर ये आपका चिप खो जाए तो इसे आप खुद से कैसे बना सकते हैं, इस वीडियो में मैं आज आपको बताऊंगा। देखिए आप यहाँ पे देख सकते हैं ये वाला चिप है, मैंने खुद से बनाया है ये वाला चिप। देखिए ये सैमसंग का, सैमसंग का लगा है ये चिप जो है, इसे आप भी खुद बना सकते हैं। तो देखिए इससे प्रॉब्लम क्या होता है, ये अगर आपका खो जाता है तो ये मारुति सर्विस सेंटर में आप जाके पूछेंगे तो इसका कॉस्ट आ जाता है नाइन थाउजेंड से टेन थाउजेंड ऐसे कुछ बताते हैं वो लोग, ठीक है, इसका जो जेन्युइन पार्ट है। तो आपको मैं बता दूं कि ये कुछ खास वो स्पेशल चीज़ नहीं है, ये एक नॉर्मल सा चिप भी आप यूज़ कर सकते हैं इसमें, पर आपको वहाँ पे सर्विस सेंटर में जाके लगाएंगे तो वहाँ पे <laughs> बहुत ज़्यादा पड़ जाएगा, इसलिए वो चीज़ मैं आपको नहीं रिकमेंड करूँगा। आप अगर खो जाता है तो ऐसे आप खुद से भी बना सकते हैं। तो इस वीडियो में बताऊंगा कि कैसे आप ऐसे मेमोरी कार्ड खुद से आप बना सकते हैं। इसमें क्या होता है आपको पहले बता देता हूँ। इसमें सिर्फ ये जीपीएस कार्ड नहीं रहता, इसमें सिर्फ खाली नेविगेशन का जो मैप रहता है ना वो ही स्टोर होता है, ऑफलाइन मैप। आप अभी गूगल का जो मैप यूज़ करेंगे उसमें क्या होता है कि ऑनलाइन से आप ऑनलाइन से वो एक्सेस करता है, पर इसमें जो रहता है मैप्स वो आप ऑफलाइन से डाउनलोड कर लेते हैं, उसके बाद यहाँ पे ऑफलाइन से वो इंस्टॉल रहता है इस, इस डिवाइस में। देखिए अभी यहाँ पे देख सकते हैं नो नेविगेशन डाटा दिखा रहा है, देख रहे हैं, देख रहे हैं। तो यहाँ पे हम क्लिक करेंगे तो कुछ, कुछ परफॉर्म नहीं होगा, क्योंकि इसमें वो नेविगेशन डाटा इसमें ही है, वो मैप्स इंडिया का, सिर्फ इंडिया का मैप्स इसमें रहता है, ये जो डाउनलोड हम करते हैं। तो अभी मैं डाल दूंगा तो यहाँ पे देखिए ये जो नो नेविगेशन दिखा रहा था, देखिए अभी अगर डाल देंगे तो देख सकते हैं यहाँ पे अभी शो कर रहा है यहाँ पे। तो ये आप कैसे कर सकते हैं ये इस वीडियो में बताऊंगा, ये मेमोरी कार्ड आप कैसे बना सकते हैं। तो पहले तो आपको कंप्यूटर पे जाना पड़ेगा। कंप्यूटर के जाने, जाने से पहले आपको दो चीज़ चाहिए इस गाड़ी का, जिस भी गाड़ी में आप वो मेमोरी कार्ड बनाना चाहते हैं जिस गाड़ी के लिए, तो उस गाड़ी के लिए दो चीज़ उस गाड़ी से आपको लेना पड़ेगा। पहले तो यहाँ पे जाइए, ये जो सेटिंग बटन दिख रहा है ना, ये जो सेटिंग, इस पर क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद ऐसे आइकन खुल जाता है, ठीक है। ऐसे आइकन खुलने के बाद अभी आपको पूरा नीचे जाना है, नीचे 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 जाने पे आपको सीरियल नंबर मिल जाता है यहाँ पे नीचे, इसको नोट करना है या फोटो क्लिक कर देना है, ठीक है। क्लिक करने के बाद ये एक कॉपी कर दीजिए, फोटो ले लीजिए। उसके बाद इस गाड़ी का चेसिस नंबर यूज़ होता है। चेसिस नंबर आपको पता होगा इंजन में लगा रहता है, या फिर आप डोर खोलेंगे डोर के नीचे भी लगा रहता है। दिखाता हूँ, रुकिए।
डोर खोलने के बाद यहाँ पे यहाँ पे आपको मिल जाता है चेसिस नंबर, यहाँ पे मिल जाता है, ठीक है। यहाँ पे रहता है chassis number, M B H ऐसे लंबा नंबर रहता है ऊपर, ठीक है। यहाँ पे भी आपको मिल जाता है। तो वो दो नंबर नोट करने के बाद अब चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पे, आपको दिखाता हूँ कैसे वो करते हैं, ठीक है। बने रहिए वीडियो वीडियो में। अभी हम आ गए हैं कंप्यूटर स्क्रीन पे। तो यहाँ पे आपको एक लिंक खोलना है, एक वेबसाइट का लिंक मैं बता रहा हूँ, देखिए यहाँ पे। तो मैंने यहाँ पे पेस्ट कर दिया, ये लिंक ध्यान से देखिए, Maruti Suzuki dot com slash corporate slash reach hyphen us map hyphen home. तो ये लिंक को आप ओपन करना है, ये लिंक मैं आप डिस्क्रिप्शन में भी दे सकता हूँ, ठीक है। तो एंटर कर दीजिए। एंटर करने के बाद ये वाला पेज खुल जाता है। तो यहाँ पे क्या करना है, देखिए यहाँ पे ये फॉर्म को फिलअप करना है। इसमें नेम डालना है, जिसका गाड़ी है उसका नाम में रजिस्ट्रेशन है तो उसका नाम यहाँ पे डालो। उसके बाद मोबाइल नंबर उसका ही, उसके बाद ईमेल आईडी, उसके बाद विन नंबर। ये विन नंबर मैंने जो दिखाया था वो डोर खोलते वक्त जो नीचे व्हीकल आइडेंटिफिकेशन नंबर, जिसे चेसिस नंबर भी बोलते हैं, तो यहाँ पे वो डाल दो, ठीक है। उसके बाद ये जो कैप्चा है इसको फिलअप करो, यहाँ पे डाल दो, उसके बाद सबमिट कर दो, ठीक है। सबमिट करने के बाद दिखाता हूँ क्या होता है। अभी मैं सबमिट पे दबा देता हूँ, देखिए सबमिट पे दबाने के बाद आपको एक अलग सा पेज खुल जाता है, ये वाला पेज खुल जाता है। यहाँ पे फिर से आपको विन नंबर क्लिक करने के लिए बोलता है, विन नंबर मतलब वो चेसिस नंबर, ठीक है। तो यहाँ पे फिर से उसे टाइप करना होता है, मैंने टाइप किया था इसलिए शो कर दे रहा है नीचे। टाइप करके चेक विन नंबर, तो यहाँ पे सभी डिटेल्स आ जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने पहले से ये कर दिया था इसीलिए ये सीरियल नंबर फिर से अभी दिखा दे रहा है, डायरेक्टली शो कर रहा है, ठीक है। तो आपको वो क्लिक करने के बाद, विन नंबर क्लिक करने के बाद फिर से सीरियल नंबर पूछता है, तो मैंने पहले से कर रखा था इसीलिए ये फिर से आ रहा है, ऐसे शो कर रहा है, ठीक है। तो आप सीरियल नंबर को सेकंड में डालना पड़ता है। सीरियल नंबर को सेकंड में डालने के बाद वो आपको डाउनलोड करने के लिए ये शो करता है, जनरेट डाउनलोड फाइल, ठीक है। अभी जनरेट डाउनलोड फाइल पे क्लिक करने के बाद ये डाउनलोड फाइल को जनरेट करता है, थोड़ा टाइम लेता है। उसके बाद ये आपको डाउनलोड मैप ऐसे कुछ देर के बाद generate map file in progress वो होने के बाद थोड़ा टाइम लगता है, पाँच मिनट ऐसे लगता है। उसके बाद डाउनलोड कर सकते हैं मैप। डाउनलोड करने के बाद वो जो फाइल आपको मिलता है वो फाइल मैं दिखाता हूँ, देखिए कैसे रहता है। अभी यहाँ पे यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं वो फाइल। अभी वो फाइल पे जाते हैं, वो फाइल है ये वाला फाइल, ये लगभग 2.5 जीबी का आता है। ये फाइल प्रॉपर्टीज़ में आप देख सकते हैं 2.5 जीबी का फाइल, ठीक है, 2.42 ऐसे है, ठीक है। तो अभी इसको, ये जिप फाइल में रहता है ना, इसको आप एक्सट्रैक्ट करके वो चिप में डालना है, जो टिप चिप आप उसमें आपके कार में डालेंगे, ठीक है। तो इसको एक्सट्रैक्ट करना है। इसको कॉपी करने से पहले आपको वो चिप में कोई भी चीज़ रखना नहीं है, उसको फॉर्मेट कर देना है, कम्प्लीटली फॉर्मेट करना है वो चिप को, ठीक है, वो sd card को जो भी है। तो उसको यहाँ से राइट क्लिक करके एक्सट्रैक्ट फाइल्स क्लिक करना है और वो चिप में सिलेक्ट कर देना है यहाँ से लोकेशन, ठीक है। वो चिप डाला नहीं हूँ, वो तो कार में ही रह गया है। तो उसको यहाँ से आप इजीली इसको एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं उस चिप में। करने के बाद नीचे ओके लिखा रहेगा, ओके दबा देंगे तो कंप्लीट ये जो जिप फाइल में है ना वो सभी उसमें कॉपी हो जाएंगे। उसके बाद आप डायरेक्टली अपने गाड़ी में वो यूज़ कर सकते हैं और वो अच्छी तरह से काम करेगा। तो वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.